देरराथ रिवाडी के धरू हेडा चूंगी स्थित सर्कुलर रोड पर हुई गैंग वाउर की घटना में दोनों और से चली गोलियों की आवाज से पूरा इलाका देहल उठा बताया जा रहा है कि इस कैंग वाउर में चार लोगों को गोलिया लगी और एक को चाकों से वार कर घायल कर दिया गया एक व्यक्ति को पेट में गोली लगी और उसकी घंबीर हालत को देखते हुए उसे हायर सेंटर रैफर कर दिया गया है जबकि दो को रिवाडी के ट्रामा सेंटर और दो को निजी अस्पताल में उपचार के लिए भरती करवाया गया है ट्रामा सेंटर में भरती दोनों यूवकों की हालत खत्रे से बाहर बताई जा रही है फिलहाल पुलिस पूरे मामले पर चुपपी साधे हुए है ये कल रात को गोली आ रही होई है रिवाडी के अंदर तो हमारे पास रात को इमर्जन्सी में यहां पे ट्रामा सेंटर में ती मरीज आये थे जिन में से दो को गोली लगी थी और एक के तो गोली आरपार होगी थी पेट से उसको तो हमने रैफर कर दिया है हायर सेंटर और हमारे पास अभी यहां पे दो मरीज भरती है जिसमें से एक लड़का है 20 साल का जिसके पैर में गोली थजी पड़ी तूड गई है दूसरा एक बड़ा आदमी है उसके हाथ में पूरा फ्रेक्चर हो चुका है गोली आर पार हो चुकी है वो दोनों की कंडिशन अभी स्टेवल है इलाज यहां पे चाले हुआ है और अभी इंको अप्रेशन के लिए लिया जाएगा करने लिए इन्वाइट करना ना पुलना एना ही नहीं हिंदी देवेच खबरां वास्ते लाइक ते फॉलो करो साड़ा फेस्बुक पेज अजी समाचा हिंदी योट्यूब दे उते वीडियो खबरां देखने लिए उन्हें सब्सक्राइब करो अजीत दा ओफीशल यूट पनजब दी आवास अजीद झाल झाल